एमजी मूटर्स के और से एमजी सीवा द्वारा विधर्व के लिए आठ अध्याधूनिक एम्बूलेंस दी गई जिसका वित्राइन भारत सरकार के केंद्री मंत्री रितिन गटकरी इनके हस्ते किया गया कोरोना काल में संपून विधर्व में एम्बूलेंस की कमी हुई थी ये कमी इतनी थी कि जिसे भारी संख्या में कोरोना पेशन ने अपनी जान भी गवाई इसी समस्या को देख MG सेवा ने अपना सामाजिक दायत्व समस्ती हुए विधर्व के विविद सामाजिक संस्था को अक्तियादुनिक एमूलेंस देने का निड़ने लिया इस निदने पर चलती हुए तीन महीने पहले, M.G. की और विधर्ब के आठ विविद सामाजिक संस्था को एम्मूलेंस दी गई थी, इसके बाद गुरुवार को और आठ एम्मूलेंस सामाजिक संस्था को दी गई, ताकि कोई भी पेशेंट एम्मूलेंस ना मिलने पर अपन पर M.G. का एक हमारा बहुत बड़ा कारेकरम है, जिसको हम M.G. सेवा बोलते हैं, उस M.G. सेवा के अंतरगत हम कई काम कर रहे हैं, और एक उसमें मुखे काम ये है कि हम जो कुरोना की जो स्तिती पूरे देश में और पूरे विश्म में उत्पन हुई है, उससे हम सब ने य M.G. ने हमारी कुछ गाड़ियां हैं जिनको के हम एम्बॉलन्स में उसको कनवर्ट करते हैं और उनको हम कई जगहां पर एम्बॉलन्स के रूप में चलाते हैं जिससे के जो मरीज हैं, चाहिए वो ट्रामा के मरीज हों, एकसिसेंट्स के हों या घर पे उनको अविशकता ह हॉस्पिटल लाने के लिए उसमें काम कर रहे हैं और खास करके जो इंटीरियर्स हैं जो हमारे गाओं हैं दूर दराज की जगह हैं जहां पर चिकित्सा की सुविधा उपलब्द नहीं हैं वहाँ पर हमारी एम्बॉलन्स जो हैं एमजी की ये हमें वहाँ पर हम इनको लग हो रहे हैं कैमरे परसन राजकुमा मोहर के साथ अभी शेक पांसी की रिपोर्ट